Good morning all of you. स्वागत है अपने प्यारे स्टडीज़ ऑन यूट्यूब चैनल पे। और आज के वीडियो में बायोलॉजी के जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, वनस्पति विज्ञान और उसकी शाखाएँ यानी Botany its branch, उसके बारे में जानने का प्रयास करेंगे। और किसी भी एग्जामिनेशन, चाहे आप S S C, C G L, C P O, C H S L, railway हो या पी सी एस हो या स्टेट में किसी भी एग्ज़ाम होते हैं, तो काफ़ी इससे प्रश्न पूछे जाते हैं और इम्पोर्टेंट है सभी एग्जामिनेशन के लिए। तो हम लोग डिस्कस करते हैं और आंसर जानने का प्रयास करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, अगर थोड़ा सा बायोलॉजी के वर्ड के बारे में जानने का प्रयास करें तो देखिए, बायो मतलब होता है, बायो की अगर बात करें तो बायो मतलब होता है लाइफ, ठीक है, और लॉजी मतलब होता है स्टडी, जिसके बारे में हम लोग जानते हैं या पढ़ते हैं, स्टडी करते हैं। तो बायो मतलब होता है और लॉजी मतलब होता है स्टडी, यानी जीव के अध्ययन को ही बायोलॉजी कहते हैं। ओके, जीव को अध्ययन को ही बायोलॉजी कहते हैं। और सबसे पहले अगर हम बात करें, इसका जो शब्द है वो लेमार्क ने दिए थे, लेमार्क एंड ट्रेविनियस, जो कि जर्मनी के वैज्ञानिक थे, जर्मनी के वैज्ञानिक थे लेमार्क एंड ट्रेविनियस, जो कि इसका शब्द दिए थे बायोलॉजी शब्द का सर्वप्रथम। ये करीबन 1801 ईस्वी में दिए थे, ठीक है। तो आप लोग याद रखेंगे और ये इम्पोर्टेंट रहते हैं। क्वेश्चन देखिए वन देखेंगे। और देखिए, अगर आप सोचे सोचते होंगे या कि बायोलॉजी का दो ही ब्रांच है, एगो Botany एगो जूलॉजी, लेकिन ऐसा नहीं है, क्योंकि बायोलॉजी के नियर अबाउट 80 से 85 ब्रांचेज है, क्योंकि बहुत सारे ब्रांच है। वो तो दो भाग में बटा है, जो कि अरस्तु और अरे सॉरी जूलॉजी और Botany दो भाग है। लेकिन जैसे मान लीजिए स्किन का एक डॉक्टर है तो उसको बोलते हैं डर्मेटोलॉजी, हार्ट का है तो हार्टोलॉजिस्ट। तो इसी के तरह उसका ब्रांच अलग-अलग है, न कि बायोलॉजी को ही दो मतलब ब्रांच है। इसका ब्रांच बहुत है, इसका दो भाग है, जो कि Botany और जूलॉजी। जिसमें अगर क्वेश्चन नंबर वन देखेंगे, जीव विज्ञान बायोलॉजी शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? तो मैंने डिस्कस कर दिया था, लेमार्क एंड ट्रेविनियस, जो कि इन वैज्ञानिकों ने किया था, और यह फ्रांस के वैज्ञानिक थे लेमार्क एंड ट्रेविनियस। ट्रेविनियस के बात कीजिएगा तो ये जर्मनी के थे, यह वैज्ञानिक आपका जर्मनी के थे, और ये आपको थे जर्मनी के ये वैज्ञानिक थे ट्रेविनियस, और लेमार्क थे फ्रांस के, ठीक है, फ्रांस के थे, जिन्होंने 1801 ईस्वी में ये बताया था सर्वप्रथम। तो ऑप्शन नंबर इसका डी हो जाएगा, क्वेश्चन नंबर वन का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। फिर देखिएगा, जीव विज्ञान के जनक किसे कहते हैं, यानी फादर ऑफ बायोलॉजी किसे कहते हैं? तो फादर ऑफ बायोलॉजी आपको कहते हैं अरस्तु को, तो ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा। फिर देखिएगा क्वेश्चन नंबर थ्री, जूलॉजी के जनक किसे कहते हैं? तो जूलॉजी के जनक कहते हैं आपको अरस्तु को, चाहे फादर ऑफ बायोलॉजी अरस्तु को, तो ऑप्शन नंबर सी इसका भी हो जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, वनस्पति का जनक किसे कहते हैं? वनस्पति शास्त्र का जनक थियोफ्रेटस को कहते हैं। किसको कहते हैं? थियोफ्रेटस को, तो ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा। फिर देखिएगा चिकित्सा शास्त्र का जनक किसे कहते हैं? चिकित्सा शास्त्र का जनक किसे कहते हैं? तो चिकित्सा शास्त्र का जनक भी अरस्तु को कहते हैं, तो सॉरी हिपो हिपोक्रेटस के कहते हैं। तो फाइव का क्वेश्चन नंबर सी हो जाएगा ऑप्शन। सिक्स का देखिएगा, Botany शब्द की उत्पत्ति किस भाषा के शब्द से हुई है? तो Botany शब्द की उत्पत्ति किस भाषा शब्द से हुई है? तो ग्रीक भाषा शब्द से हुई है, ऑप्शन नंबर डी इसका हो जाएगा, डी ऑप्शन नंबर। फिर देखिएगा हिस्टोरिया प्लेंटियम प्लेंटेरम पुस्तक के लेखक कौन है? हिस्टोरिया प्लेंटेरम पुस्तक के लेखक आपको हो जाएगा Theophrastus, option number B. Historia Animalium पुस्तक का लेखक कौन है? हिस्टोरिया एनिमलियम पुस्तक का लेखक आपको है ए, यानी अरस्तु है, ऑप्शन नंबर ए अरस्तु है। इसके बाद देखेंगे चिकित्सा शास्त्र के विद्यार्थियों को किसकी शपथ दिलाई जाती है? चिकित्सा शास्त्र के विद्यार्थियों को किसकी शपथ, यानी चिकित्सा शास्त्र के ही अध्ययन को क्या बोलते हैं? तो ये होते हैं थिपोथ्रेट हिपोक्रेटस, ऑप्शन नंबर डी। फिर देखेंगे वह विज्ञान जिसके संबंध में जीवधारियों के अध्ययन से होता है उसको कहते हैं, वह विज्ञान जिसके संबंधित जीवधारियों के अध्ययन को कहते हैं, तो ये अति हो जाएगा जीव विज्ञान, जिसको जीव विज्ञान से रिलेटेड है, जो कि जीवधारियों के अध्ययन को करते हैं। मैंने बताया था बायोलॉजी, तो बायो का मतलब होता है लाइफ और लॉजी का मतलब होता है स्टडी। देखिए किसी लास्ट वर्ड में, किसी भी के, किसी वर्ड के लास्ट वर्ड में अगर लॉजी लगा है तो वह स्टडी से रिलेटेड है। जैसे बायो है तो बायो में लॉजी लगा है, डर्मेटोलॉजी, डर्म यानी स्किन से रिलेटेड स्टडी। फिर देखिएगा क्वेश्चन नंबर टेन, टेन में देखिएगा वह विज्ञान जिससे संबंधित जीवधारियों के अध्ययन किया जाता है उसे क्या कहते हैं? तो वह विज्ञान जिसे जीवधारियों को, तो वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, जीव विज्ञान। फिर देखिएगा फाइकोलॉजी किससे संबंधित है? तो फाइकोलॉजी संबंधित है शैवाल से, शैवाल से, ऑप्शन नंबर ए। पर्यावरण का संबंध, पर्यावरण के अध्ययन जीव विज्ञान के किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है? तो पर्यावरण का किससे अंतर्गत किया जाएगा? जो कि पर्यावरण से है इन्वॉल्वमेंट, तो ये ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। फिर है फूल के संबंध में, यानी फूलों के अध्ययन को क्या बोलते हैं? तो फूलों के अध्ययन को बोलते हैं फूलों के अध्ययन को हम लोग बोलेंगे फ्लोरिकल्चर, फ से फ्लोरी और फ से फ्लोरी, फ्लोरिकल्चर। फिर डेनकोलॉजी, डेनकोलॉजी बोलेंगे आपको झाड़ियों के अध्ययन के, डेंड्रोलॉजी, ऑप्शन नंबर सी। फिर देखेंगे पुष्प अध्ययन कहलाता है, तो पुष्पों के अध्ययन के हम लोग कहते हैं anthro, anthrology, anthrology, option number A. जीवाश्म वनस्पति, जीवाश्म वनस्पति विज्ञान के अध्ययन को क्या कहते हैं? जीवाश्म वनस्पति विज्ञान को हम लोग बोलते हैं जीवाश्म। तो जीवाश्म को अध्ययन करेंगे तो जीवाश्मोलॉजी हो जाएगा, यानी जीवाश्म वनस्पति हो जाएगा, तो ऑप्शन, ये ऑप्शन नंबर बी होगा। और मिलता जुलता है, जैसे जीवाश्म के अध्ययन को जीवाश्म वनस्पति विज्ञान कहते हैं। फिर वनस्पति संबंध में संबंधित विज्ञान को क्या कहते हैं? तो वो इसका हो जाएगा वनस्पति संबंध में, तो ये हो जाएगा हॉर्टिकल्चर, ऑप्शन नंबर डी। फिर देखेगा जीव एवं वातावरण के अंतर यानी अभिक्रिया से संबंध में जीव की शाखा कहलाती है, तो इसका हो जाएगा परिस्थिति, परिस्थिति, परिस्थितिकी, ऑप्शन नंबर बी। वनस्पति विज्ञान की वह शाखा जिसमें शैवालों का अध्ययन किया जाता है, तो शैवालों को अंदर किया जाता है फाइकोलॉजी के अंदर। देखिए फिर है यहाँ सिल्वीकल्चर, वनस्पति विज्ञान शाखा जिसके अंतर्गत किया जाता है वन विज्ञान, वन के, वन के, वन के अध्ययन को। फिर देखिएगा क्वेश्चन नंबर इक्कीस, स्पर्मोलॉजी किसके अध्ययन किया जाता है? स्पर्मोलॉजी में आपको अध्ययन किया जाता है बीज का, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। एग्रोस्टोलॉजी, एग्रोलॉजी में अध्ययन किया जाता है घासों का, तो इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी, एग्रोस्टोलॉजी। फिर देखिएगा पेडोलॉजी, पेडोलॉजी में अध्ययन किया जाता है पेडोलॉजी भूमि का, पेडोलॉजी, तो यह पेडोलॉजी हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, भूमि का। फिर देखिएगा आनुवंशिकता एवं विभिन्नता के बारे में जानकारी देने वाले वनस्पति विज्ञान को क्या कहते हैं? तो इसको बोलते हैं आनुवंशिकी, जो कि वनस आनुवंशिकी जेनेटिक्स। पौधे के नाम देने वाले विज्ञान कहलाती है, तो पौधे के नाम देने वाला विज्ञान कहलाएगा वर्णिकी, वर्णिकी, ऑप्शन नंबर डी। फिर देखिएगा फूलों के अध्ययन क्या कहलाता है? तो फूलों के अध्ययन आपको क्या कहला जाएगा? पोमोलॉजी, तो पोमोलॉजी हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। फिर देखिएगा परागकणों के अध्ययन को क्या कहते हैं? परागकणों के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो परागकणों के अध्ययन को पेलियोनोलॉजी कहते हैं, पेलियोनोलॉजी, ऑप्शन नंबर बी। संसार, संसार में पौधे के वितरण का अध्ययन कहलाता है, संसार में पौधे के वितरण का अध्ययन कहला जाता है फाइटोजियोलो, फाइटोजियोग्राफी, ऑप्शन नंबर ए। साग सब्जी में उत्पन्न करने वाले पौधे के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो साग सब्जी में उत्पन्न करने वाले पौधों के अध्ययन कहते हैं ओ olericulture, olericulture, option number A. वार्मिकी एनुअल रिंग्स के अध्ययन को क्या कहते हैं? वार्निक बोले यानी एनुअल रिंग्स के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो इसको बोलते हैं dendrology, dendrology, option number A. फिर देखिएगा सजावट एंड वृक्ष तथा झाड़ियों के संबंध में संबंधित अध्ययन को क्या कहते हैं? मतलब सजावट एंड वृक्ष यानी झाड़ियों के तो हो जाएगा इसका आरबी आरबी आर्बोरिकल्चर, आर्बोरिकल्चर हो जाएगा। फिर ऑप्शन नंबर हो जाएगा पौधे की आंतरिक संरचना के अध्ययन को क्या कहते हैं? बत्तीस, पौधे की आंतरिक संरचना के अध्ययन को शारीरिक कहते हैं। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, बत्तीस का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। पादप विज्ञान के शाखा यानी कवक शास्त्र में किसकी अध्ययन किया जाता है? तो कवक शास्त्र में अध्ययन किया जाता है फफूंद का, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। एग्रो फॉरेस्ट्री इसका अध्ययन किसको कहते हैं? तो इसका अध्ययन कहते हैं कृषि के साथ साथ उस भूमि के काष्टी का बारहमासी वृक्ष लगाना, ये कहलाता है, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। वृक्ष संवर्धन किसका अध्ययन कहलाता है? वृक्ष संवर्धन आपको कहलाता है वृक्षों के वनस्पति की खेती। जीव द्रव्य में पृथक्करण एवं संयोजन के संबंध में वनस्पति विज्ञान की शाखा कहलाती है tissue culture, option number C. फिर देखिएगा निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? तो देखिए फूलों, फूलों की खेती फ्लोरिकल्चर सही है, फसल की खेती एग्रो, एग्रोनॉमी ये भी सही है, लेकिन सब्जियों की खेती हॉर्टिकल्चर ये गलत है, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। और फलों की खेती पोमोलॉजी, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। Thank you so much for watching this session. जय हिंद।